हेलो दोस्तों मारे पास question दिया गए 6 कर्मागत प्राकर्तिक संख्यों में से पहली 3 संख्यों का योग 27 है सेज तीन संख्यों का योगफल क्या होगा देखो दोस्तों इसने तीन संख्यों का योगफल दे रखे पहली और लेकिन करमागत है तो हम मान लेते हैं पहले संख्यों क्या होगी X तो दूसरी संख्यों क्या होगी X पलस में 1 तीसरी संख्यों क्या होगी X plus में 2 यह करमा गत है दोस्तों तो इनका योग दे राखे इसने 27 हम क्या करेंगे इनको भी जोड लेंगे इनको जोड लेंगे तो महरे पास क्या आएगा X X X 3X हो जाएगा प्लस में 3 equal में 27 यह 3 उस साइड में जाएगे minus का हो जाएगा यानि क्या आएगा 24 यहाँ से 3 एकम 3, 3, 8, 24 यानि कि X का मानी क्या आगा 8 आगा दोस्तों तो हमारे X क्या माना था हमने पहले संख्या मानी थी यानि कि पहले संख्या 8 आएगे दूसरी संख्या 9 होगी, तीसरी 10 होगी 4, 11, 5, 12, 16, 13 यानि कि X 3 संख्या ये दोस्तों पहली 3 संख्या का ओस्तों मैं दे रख्या था है यहाँ पर तब इन 3 संख्या का योग निकालेंगे तो इन 3 का योग कितना आथा 11, 12, 13 इनका योग होता दोस्तों 36 यही कि हमारा आंसर ओप्शन नमबर A इस राइट